पौड़ी में लगने वाला प्रसिद्ध 2 दिवसीय कांडा मेला अब समाप्त हो चुका है। दूर दराज से आए श्रद्धालुओं ने भगवान शिव को मंजू घोष अर्पित की। दीपावली के 2 दिन बाद लगने वाला ये मेला पहले पशु बलि के नाम से जाना जाता था, लेकिन वर्तमान समय में पशु बलि को समाप्त कर भगवान शिव को मंजू घोष अर्पित किए जाते हैं। माना यह भी जाता है कि जब आदि गुरु शंकराचार्य केदारनाथ भगवान के पुनरुत्थान के लिए आए थे तो उन्होंने इस क्षेत्र को शिव क्षेत्र कहा और ग्रामीणों को यहाँ भव्य आयोजन करने के आदेश दिए। तब से अब तक इस तरह का आयोजन किया जाता है। तो तस्वीरें देख सकते हैं जहाँ पर भगवान शिव को मंजू घोष अर्पित किया और ऐसे में अब इस मेले का समापन हो चुका है, जहाँ पर भारी संख्या में श्रद्धालु वहां पर पहुंचे। तो आपको बता दें 2 दिवसीय इस मेले का समापन हो चुका है। मेले का आयोजन किया गया था जिसमें भारी संख्या में लोग श्रद्धालु वहां पर पहुंचे थे। तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरह से बढ़ चढ़कर श्रद्धालुओं ने इस मेले में हिस्सा लिया और मेले में श्रद्धालु पहुंचे। अब इस मेले का जो है समापन हो चुका। माना यह भी जाता है कि जब आदि गुरु शंकराचार्य केदारनाथ भगवान के लिए पुनरुत्थान के लिए आए थे तो उन्होंने क्षेत्र को शिव क्षेत्र कहा था और ग्रामीणों को यहाँ भव्य आयोजन करने का आदेश दिया था। तब से लेकर अब तक इसी तरह भव्य आयोजन हर साल यहाँ पर किया जाता है।